नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. तो आज हम rewari की बात करेंगे तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं सौरभ शर्मा आज आपको जो rewari की बड़ी खबरें उन सभी के बारे में डिटेल से बताऊंगा, तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखें। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ rewari में कोरोना केस। कल rewari में 115 नए केस सामने निकल कर आए हैं, जिनमें से rewari शहर में 45 केस आए हैं, dharuhera में 30 केस, मीरपुर में 9 केस आए हैं, गुरावड़ा में 7, bawal Jaitpur में 6 6, चांदनवास हासावास में 2 2, पालावास धामलावास में 2 2 केस आए हैं, मुसेपुर में 2 और जीवड़ा में दो दो व्यक्ति के कोरोना पाया गया है। इसके बाद अब rewari में कुल केस की बात करूं तो मैं आपको उससे पहले बता दूं कि rewari में कल जो ठीक होने की संख्या है वो भी मैं आपको बता दूं कि काफ़ी कम है, और rewari में जो कल लोग ठीक हुए वो हुए हैं सिर्फ 21 लोग। अब rewari में कुल केस हो चुके हैं सत्तानवे सौ सतासी, जिनमें से इक्यानवे सौ दो लोग ठीक हो चुके हैं। 52 लोगों की मृत्यु हो चुकी है और एक्टिव केस फिर से बढ़कर 633 पर पहुंच गया है। इसके बाद rewari की बड़ी खबरें मैं आपको बताता हूँ कि parivaar pehchan patra सबके लिए जरूरी। देखिए, वृद्ध हो, मतलब आप कोई बुजुर्ग हो, विधवा, दिव्यांग, पेंशन के लिए अब केंद्र व प्रदेश सरकार ने ये कह दिया है कि आपको parivaar pehchan patra बनवाना अनिवार्य है, ये मतलब निश्चित है, आपको बनवाना ही पड़ेगा। इसके बाद जो दूसरी खबर है वो बड़ी खबर ये कि वाहन रोककर काटे चालान। देखिए, आपको मैं बता देता हूँ कि तब भी जब भी आप घर से निकलो हमेशा अपने लाइसेंस, पोल्यूशन का और इंश्योरेंस, मतलब हर चीज़ जो भी आपकी वाहन है उसकी सारे डॉक्यूमेंट्स अपने साथ रखिए। हेलमेट जरूर पहनिए अगर आप व्हीकल्स, टू व्हीलर व्हीकल चला रहे हो। अगर आप गाड़ी वगैरह चला रहे हो तो सीट बेल्ट लगाइए, मास्क जरूर लगाइए क्योंकि चालान बहुत ज़्यादा कट रहे हैं। और देखिए, चालान कटे चाहे ना कटे, ये आपकी सेफ्टी है जो मेन है, हेलमेट और सीट बेल्ट, ये तो आपको हमेशा लगा के चलने चाहिए, ठीक है। तो चालान ये काटे जा रहे हैं तो आप भी सतर्क रहिए। इसके बाद बड़ी खबर देखिए आज की है कि परचून की दुकान से 1 लाख रुपए चोरी। देखिए, गांव ollant स्थित एक परचून की दुकान है जहां से चोरों ने रात को 1 लाख रुपए की नकदी साफ कर ली। उसके बाद जब सुबह दुकानदार वहां पहुंचा तो उसने देखा तो उसने पुलिस से शिकायत की और कहा कि जब मैं रात को ताला लगा कर गया तो उसके बाद चोरों ने मेरी दुकान का ताला तोड़कर 1 लाख रुपए से भी ज़्यादा की नकदी साफ कर ली। पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी है। और इसके बाद जो अगली खबर है हमारे पास वो है कि लाखों की नकदी व सामान जलकर राख। देखिए, बहुत ही दुख की घटना है ये कि एक मजदूर था, rewari में ही है, rewari के जो गांव bhatsana है उसमें है। मैं आपको बताता हूँ कि उसने लाखों रुपए, 1.5 लाख रुपए मतलब जोड़ रखे थे अपनी बच्चियों की शादी करने के लिए। 25 नवंबर को उसकी बच्चियों की शादी थी और मैं आपको बताता हूँ कि उसकी जो 1.5 लाख रुपए हैं और काफ़ी सामान जलकर राख हो गया क्योंकि वहाँ उनकी झोपड़ी में आग लग गई थी। तो बहुत ही दुख की घटना है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, आप देख सकते हैं कि कितनी खतरनाक घटना ये हो और कुछ भी नहीं बचा।
इसके इसके बाद अगली खबर है कि बिहार निवासी ने अपनी जीवन लीला समाप्त की। मैं आपको बता देता हूँ कि मोहल्ला कुतुबपुर है, आपने सभी ने नाम सुना होगा। कुतुबपुर मोहल्ले में खाने बनाने वाला एक व्यक्ति था जो कि बिहार का निवासी था। उसने फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली, आत्महत्या कर ली। और मैं आपको बता देता हूँ कि उसने सुसाइड नोट दीवार पर ही लिख दिया था। और मैं आपको नाम तो हमें नहीं पता, बट मैं आपको इतना ही बता देता हूँ कि ये क्योंकि अभी तक ये पुलिस ने बताया नहीं कि क्या नाम लिखा क्या कुछ, क्योंकि ये पुलिस की कार्रवाई होती है अंदरूनी। और मैं आपको बता देता हूँ कि जो नाम लिखा है वहाँ पर वो दीवार पे नाम लिख गया था। पुलिस ने अब फटाफट कार्रवाई शुरू कर दी है। इसके बाद आखिरी जो आज की खबर है वो है नकदी लूटने का आरोपित काबू। देखिए, नकदी लूटने का मतलब हाईवे पर ये काम बहुत ज़्यादा हो रहा है जो कि बहुत ही गलत है। दिल्ली जयपुर हाईवे पर मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ दिन पहले संगवाड़ी फ्लाईओवर के पास एक ट्रक चालक की मतलब सिर पे गोली लगा के दो चोरों ने नकदी लूट ली थी। और मैं आपको बता देता हूँ कि उन उसको एक आरोपित पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तो आज की खबरें यहीं तक। देखिए, Rewari की जितनी भी बड़ी खबरें होंगी और जितनी भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी, जैसे मैंने आपके लिए बताया पेंशनर्स के लिए कि भाई ये parivaar pehchan patra जरूरी है बनवाना, चालान काटे जा रहे हैं, मतलब आपकी सेफ्टी भी बताएंगे हम, आपके जो काम की खबर वो भी, और जो Rewari के अंदर चल रहा है वो भी। तो आप हमारे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि Rewari की जितनी भी बड़ी खबरें वो आपको रोजाना मिल जाए। धन्यवाद।